नॉलेज की दुनिया में इंटर करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए नॉलेज वर्ड को और बेल आइकन को दबाईए लेटे जनल नॉलेज वीडियो देखने के लिए दोस्तों इंक्रिज नॉलेज के बिलकुल नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज के लिए में हमेशा के तरह 20 सवाल लेने वाले है जो की बहुत ही इंटरस्टिंग जी के सवाल है तो वीडियो एन तक देखना नमशकार दोस्तों आप देखने नॉलेज वर्ड शुर तो इसका अंसर है बी जोर्ज वशिंग्टन तो यूनियाटेट सेट्स अफ अमरिका के पहले राष्ट्रपती जोर्ज वशिंग्टन है तो यहां पर दूसरा सवाल है विच इस दे नैशनल बर्ड उफ इंडिया यानि भारत का राष्ट्रियो पक्षी कौन है तो इसका जवाब है डी पीकौक यानि मोर और आपके लिए मैंने पीकौक की इमेज यहां पर दिखाई है और यह हर भारतियों को आना है चे कि भारत का राष्ट्रिय पक्षी मोर है दोस्ते हैं पर अगला सवाल है यानि CBI का फूल फॉर्म क्या होता है तो आपे option A Central Bureau of Investigation B Criminal Bureau of India C Central Branch of India D Crime Branch of Investigation तो इसका जवाब है A Central Bureau of Investigation तो CBI यानि Central Bureau of Investigation जिसे हिंदी में केंद्रिय अन्वेशन ब्यूरो कहते हैं और यह एक भारतिय जाच एजंसी है जो भारत सरकार के अंतरगत काम करती है यहाँ पर अगला सवाल है What is the Capital of New Zealand यानि New Zealand की राजधानी क्या है तो यहाँ पर option A Chris Church, B. Auckland, C. Wellington, D. Hamilton तो इसका अंसर है C. Wellington तो New Zealand की Capital Wellington है दोस्तो अगला सवाल है When is National Sports Day celebrated in India यानि राश्रिया खेल दिवस या राश्रिया खेल दिन भारत में कब मना जाता है तो option A. 29th August B. 15 September C. 15 August D. 29 September तो इसका अंसर है A. 29th August जो की हमारे भारत के होकी टीम के पूर्वक अपतान मेजर ध्यांचन जी का जन्मदिन है और इनके जन्मदिन पे राश्रिया खेल दिवस मना जाता है जो की 29th August को है दोस्ते हैं आपे अगला सवाल है Where is the headquarters of World Health Organization situated यानि वीश्व स्वास्त संगठन का मुख्य कार्या ले कहाँ पे स्तीत है तो आपे A. अप्शन जेनेवा B. है मॉस्काव C. है Paris D. है New York तो दोस्तो इसका अंसर है A. जेनेवा जो की स्विजर लेंड कंट्री में है तो World Health Organization यानि वीश्व स्वास्त संगठन का मुख्य कार्या ले जेनेवा मिस्ती थे यहाँ पे अगला सवाल है identify the flag which country is flag यानि यह जो आप समने जंडा देख रहे है वो कौन से कंट्री का है तो आपे आपको option A. इंडोनेशिया B. स्विजर लेंड C. मलेशिया D. भूतन तो इसका अंसर है C. मलेशिया तो यह जो आप समने जंडा देख रहे है वो मलेशिया कंट्री का है यहाँ पे दोस्तो अगला सवाल है which great freedom factor गयोदो स्लोगन इनकलाव जिन्दाबाद यानि इनकलाव जिन्दाबाद यह नारा किस महान स्वतंतर सेनाने ने दिया है तो आपको option A. सुरिया सेन B. महात्मा गांधी C. बहगत सिंग D. लोकमाने दिलग तो दोस्तो इसका answer है C. बहगत सिंग तो इनकलाव जिन्दाबाद यह नारा महान स्वतंतर सेनानी बहगत सिंग न दिया है तो अगला सवाल है who is known as flying sick यानि flying sick के नाम से कौन जाना जाता है तो option A. मनमहन सिंग B. मिलखा सिंग C. हरभजन सिंग D. हरनी सिंग तो इसका answer है B. मिलखा सिंग तो मिलखा सिंग इंडिया के one of the best थरनर रहे चुके है और यह actually पंजाबी है इसलिए उनको flying sick के नाम से सम्मानित किया गया है तो अगला दस्वा सवाल है kuchipudi is a dance form associated to with state of India भारत के किस राज्जी से जुड़ा हुआ नृत्य है तो A. आप्शन आसम B. तमिलनाडू C. केरेला D. आंध्रपदेश तो इसका answer है D. आंध्रपदेश तो कuchipudi यह dance form आंध्रपदेश से related है पर कuchipudi यह नृत्या शिर्फ आंध्रपदेश सेट में ही famous नहीं है बलकि यह पूरे भारत में किया जाता है दूस्व अगला 11 सवाल है इन विच केटेगरी डिड मधर टेरिशा हैड़ ओन द नोबल प्राइज यानि मधर टेरिशा ने कौनशेज शेत्र में नोबल प्राइज जीता है तो A. ओप्षन इकोनोमिक्स यानि अर्थशास्त्र B. पीस यानि शान्ति C. लिट्रेचर यानि साहित्य नोबल पीस प्राइज जीता है यहाँ पर दोस्तो अगला सवाल है identify the logo, which company's logo यानि यह जो आप सामने चिन्न देख रहे है वो कौन से company का है और यह बहुत ही famous car company का logo है तो ओप्षन A. BMW B. Hyundai. C. Volkswagen D. Mercedes तो इसका अंसर है C. Volkswagen तो यह जो आप सामने लोगों देख रहे है यह बहुत ही famous car company या car brand Volkswagen का logo है यहाँ प्यागला सवाल है which is the biggest wildlife century of India यानि भारत का सबसे बड़ा वन्य प्राणी अभेरण्य कौन सा है तो ओप्षन A. काजिरंगा नेशनल पार्क B. पेरियार नेशनल पार्क C. कॉर्बेट नेशनल पार्क D. रन्थमबोर नेशनल पार्क तो इसका अंसर है यह काजिरंगा नेशनल पार्क जो की आसाम में है और यह भारत का सबसे बड़ा वन्य प्राणी अभेरण्य है जिसका शेत्रफल 265 स्क्वेर किलोमेटर है और दोस्तों यह अभेरण्य है वन होंड राइनोसौरस यानि एक सिंगी गिंडे के लिए फीमस माना जाता है तो आपर अगला सवाल है वो एज इंवेंटेड दो प्रिंटिंग प्रेस यानि प्रिंटिंग प्रेस का आविशकार या प्रिंटिंग प्रेस की खोज किसने की थी तो आप्शन A. जोसफ स्वैन B. ग्यालिली ओ ग्यालिली C. स्टीफन होकिन्स और D. जोहेंस गुटनबर्ग तो इस सवाल का जवाब है D. जोहेंस गुटनबर्ग तो प्रिंटिंग प्रेस का आविशकार जोहेंस गुटनबर्ग ने किया है यहाँ पर 15 सवाल है Night blindness is caused due to deficiency of which vitamin यानि राताउंधी या रात का अंधापन ये विमारी किस vitamin के कमी के करण होती है तो option A, vitamin D, B option vitamin C, C option vitamin B, D option vitamin A तो इस सवाल का जवाब है D, vitamin A, तो night blindness यानि राताउंधी या रात का अंधापन ये विमारी vitamin A के कमी के करण होती है तो अगला सवाल है which instrument is used by doctors to measure heartbeats यानि डॉक्टर्स हमारी दिल की धड़कन को मापने के लिए किस उपकरण या साधन का इस्तमाल करते हैं तो option A. microscope, B. stethoscope, C. telescope, D. periscope तो इसका answer है B. stethoscope और मैंने आपको उसका picture भी दिखाया है तो doctors इस साधन का इस्तमाल करते हैं हमारे दिल की धड़कन को मापने के लिए या पर दोस्तो अगला सवाल है which unit is used for measuring power यानि बिजली को मापने के लिए किस EKI या किस मातरक का इस्तमाल किया जाता है तो option A. joule, B. volt, C. watts, D. ampere तो इसका answer है C. watts, तो power यानि बिजली को watts में count किया जाता है और ये उसका unit है तो दोस्तो अगला सवाल है डूलिप ट्रोफी is associated to which sport यानि डूलिप ट्रोफी ये किस खेल से जूड़ी हुई ट्रोफी है यानि आप पैसा भी के सकते है डूलिप ट्रोफी किस खेल को जीतने का बद दी जाती है तो option A. cricket, B. football, C. volleyball, D. hockey तो इसका answer है A. cricket तो दूलिप ट्रोफी ये ट्रोफी क्रिकेट खेल से संबंधी थे और दूलिप ट्रोफी ये एक domestic first class cricket tournament है जो इंडिया में होती है और इसमें इंडिया के states पार्टिसिपेट करते है तो यापे 19 वा सवाल है वो इस दे राइटर अव दे फेमस नॉवल हमलेट यानि मशूर पुस्तिका या उपनास हेमलेट के लेकक कौन है तो अप्शन ए रस्किन बॉंड बी चार्ल्स डिकन सी विल्यम शेक्सपियर डी मार्क ट्वेद तो इसका अंसर है सी विल्यम शेक्सपियर तो मशूर पुस्तिका या उपनास हेमलेट के लेकक विलियम सेक्स्पियर है जो कि बहुत शांदार लेकक है तो यापे 20 वा आखरी सवाल है Who founded the Mughal Empire in India यानि मुगल सामरज्य की स्थापना भारत में किसने की थी तो इसका अंसर है B बाबर जो कि भारत के सबसे पहले मुगल राजा है और इन्हों नहीं भारत में मुगल सामरज्य की स्थापना की थी दोस्तो इनक्रीज नुरज के आज की एपिशोड में बस इतना ही अपने फूल वीडियो देखा एंड तक इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद जाने से पहले चैनल को सबस्क्राब कीजे और बेल आइकोन को दबन मत बुलेगा